आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, तो आपका यहाँ पे क्वेश्चन गिवन है। क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे बेसिकली कि एन एयर, आपका क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि an air capacitor is 1 microfarad is immersed in a transformer oil of dielectric constant 3। तो आपसे पूछा जा रहा है कि बताओ the capacitance of the oil capacitor is. Okay, तो सबसे पहला पॉइंट इस क्वेश्चन से हम लोग क्या करेंगे कि स्टार्टिंग जब आपका पैरेलल प्लेट कैपेसिटर होता है, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर होता है, इसका लेट से कि एरिया अगर मान लेते ए है और इनके प्लेट के बीच का अगर सेपरेशन अगर मैं डी बोल दूं तो जो Capacitance का वैल्यू होता है आपका होता है ए, जो कि एरिया है, epsilon naught and divided by separation between the plate, जो कि आपका यहाँ पे डी दे रखा है। ओके, अब इसी प्लेट को हम लोग क्या कर रहे हैं, इसी प्लेट को हम लोग कहाँ पे, तो ऑयल, ऑयल जिसका dielectric कांस्टेंट 3 है उसमें हम लोग इंसर्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो जैसे इस प्लेट में अगर ऑयल में डालेंगे, अगर इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, तो इसमें अगर हम लोग dielectric कांस्टेंट को ऐड कर दे रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे हम लोग dielectric कांस्टेंट ऐड कर दिया के जिसको कहते हैं, और के का वैल्यू आपका क्वेश्चन में कितना दे रखा है, तो के का वैल्यू आपका क्वेश्चन में 3 दे रखा है, तो के का वैल्यू आपका यहाँ पे 3 दे रखा है। तो ये जो नया Capacitance आता है, जो उसको मैं सी डैश बोल दूं, तो वो आपका बेसिकली बराबर होता है के टाइम्स होता है, के टाइम्स होता है इस Capacitance के वैल्यू के, मतलब के टाइम्स होता है आपका ए एप्सिलॉन नॉट इंटू का डी, डिवाइडेड बाय डी। ओके, तब आपसे क्वेश्चन में बोल रहा है कि बताओ इस सी डैश का वैल्यू क्या होने जा रहा है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन अगर हम लोग बात करेंगे तो जो सी का वैल्यू दे रखा है जो कि ए एप्सिलॉन नॉट डी है, इसका वैल्यू जब आपका ये एयर में था तो उसका वैल्यू दे रखा है आपका 1 माइक्रोफैराड के बराबर, तो ये आपका 1 माइक्रोफैराड के बराबर है। ओके, अब हम सी डैश के बारे में बात करेंगे तो सी डैश में के कितना है, तो के आपका 3 है, और ए एप्सिलॉन नॉट डी का वैल्यू कितना है, 1 माइक्रोफैराड के बराबर है, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा 1 माइक्रोफैराड के बराबर। तो जो सी डैश आ जाएगा हमारा कितना आ जाएगा, सी डैश आ जाएगा आपका 3 माइक्रोफैराड। अगर ऑप्शन वाइज चेक करेंगे तो देख सकते हैं कि हमारा जो थर्ड, थर्ड ऑप्शन है आपका करेक्ट ऑप्शन है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।